नमस्ते। हिंदी की क्लास में और भी स्कूल की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। आज हम दो अक्षरों से बने शब्द सीखेंगे। उसे पढ़ते कैसे हैं वो सीखेंगे और उसे लिखते कैसे हैं वो भी सीखेंगे। तो चलो सीखते हैं दो अक्षरों से बने शब्द। जैसे कि आपको मालूम है, दो अक्षर जब भी साथ में मिलते हैं तो वो एक शब्द बनाते हैं और दो अक्षर मिलके बनने वाला शब्द कहलाता है दो अक्षर का शब्द। तो आज हम दो अक्षर के शब्द पढ़ेंगे। हमारा पहला शब्द है श त शत। दोहराना ना भूले, श त शत। उसके बाद में है श ट शट। श ट शट। व्यंजन को पहचानना है और उसे साथ में बोलना है। स च सच। स च सच। उसके बाद में है ह ल हल। ह ल हल। उसके बाद में है ल ठ लठ। ल ठ लठ। उसके बाद में र थ रथ। र थ रथ। व न वन। व न वन। व क वक। व क वक। क अण कण। क ण कण। क्ष य क्षय। क्ष य क्षय। क ब कब। क ब कब। क म कम। क म कम। क र कर। क र कर। क ल कल। क ल कल। ख स खस। ख स खस। ग अण गण। ग अण गण। ग त गत। ग त गत। म त मत। म त मत। घ ट, घट, घ, ट, घट, च, ख, चख, च, ख, चख, च, ट, चट, च, ट, चट, च, र, चर। दोहराना ना भूले। च, र, चर, छ, ल, छल, छ, ल, छल, ज, न, जन, ज, न, जन, ज, ब, जब, ज, ब, जब, छ, त्र, छत्र, छ, त्र, छत्र, ज, य, जय, ज, य, जय, ज, ल, जल, ज, ल, जल, ज, प, जप, ज, प, जप, झ, क, झक, झ, क, झक, झ, ख, झख, झ, ख, झख, झ, प, झप, झ, प, झप, ट, स, टस, ट, स, टस, ठ, प, ठप, ठ, प, ठप, ठ, स, ठस, ठ, स, ठस, ड, ग, डग, ड, ग, डग, ढ, क, ढक, ढ, क, ढक।
Now it's writing time. We will practice writing our two-letter words in Sulekhmala B book. On page number 9, we will practice writing our two-letter words in Hindi. First thing we will write today's date. Here we will write today's date that is 1.12.20. Then we will practice writing our two-letter words. दो अक्षरों से बने शब्द। पहले हम लिखेंगे पहला शब्द जो कि है शलगम का श, आप ऐसे लिखोगे तीन लाइन के बीच में, फिर आप लिखोगे व्यंजन त, standing line, sleeping line and slanting line. फिर यहाँ से लेके यहाँ तक एक छोटा सा स्लीपिंग लाइन पहली लाइन पे। ये हो गया आपका शब्द श त शत। शत मतलब हंड्रेड। उसके बाद में लिखेंगे दूसरा शब्द षटकोण का श। देखो आप ला, को लाइन को टच करके लिखना है, लाइन के बाहर नहीं जाना है। श ट शट। शट मतलब षटकोण। उसके बाद में तीसरा जो शब्द है वो है सांप का स और च। स च सच। उसके बाद में है ह। ह कैसे लिखना है? एक छोटा सा स्टैंडिंग लाइन, एक सी जो दूसरी लाइन तक रहेगा, फिर वहां से थोड़ा सा नीचे जाके वापस जाते हुए एक बड़ा सा कर्व जो तीसरी लाइन से थोड़ा सा नीचे जाएगा परंतु रेड लाइन को टच नहीं करेगा। ह और उसके बाद में लिखेंगे ल। ह ल हल। ह ल हल। ये एक लाइन का मतलब है ये दोनों व्यंजन मिलके एक शब्द बनता है। और उसके बाद में है हमारा नेक्स्ट वाला शब्द जो कि है क्ष। आपको अच्छे से लिखना है, करेक्ट फॉर्मेशन में लिखना है। क्ष य क्षय। क्षय। ऐसे आपको बोलते जाना है और लिखते जाना है। ये सभी लाइन में आपको बोलते जाना है, लिखते जाना है। पहले आप शत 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 सब जगह लिखोगे, उसके बाद में शट लिखोगे, फिर सच लिखोगे और जब भी लिखते हो बोलते जाना है और ऊपर उसके जो चित्र बनाए हैं उसे भी देखना है। ऐसे ये एक बार पूरा पेज कंप्लीट हो जाए फिर हम नेक्स्ट पेज पे राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे। On page number 10 also we will practice writing our two letter words. First thing, we will write today's date in the corner and then we will practice writing our words. क न कण। कैसे लिखोगे? पहले लिखोगे आप क, अण, कण और उसके ऊपर एक स्लीपिंग लाइन, कण। उसके बाद में क, ब, कब। उसके बाद में आप लिखोगे नेक्स्ट वाला शब्द जो कि है क, म, कम। उसके बाद में है क, र, कर और क, ल, कल। ये सभी शब्द में एक चीज कॉमन है जो कि है ये हर एक शब्द व्यंजन क से शुरू होता है। कण, कब, कम, कर, कल। वैसे आपको ये सभी लाइन में उसकी राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद में यहाँ आप राइटिंग प्रैक्टिस करोगे। पहला जो शब्द है वो है ख, स, खस। उसके बाद में है ग, ढ, गढ़। आपको सब जगह लिखना है, मैं आपको सिर्फ एक बार लिख के दिखा रही हूँ। आपको बोलते जाना है और लिखते जाना है। ग, अण, गण। उसके बाद में है ग और त, गत। उसके बाद में है घ, जो कि घर का घ होता है, और ट, घट। ऐसे आपको ये दोनों पेज पे अच्छे से राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। मुझे आशा है बच्चों आपको दो अक्षरों से बने शब्द लिखते कैसे हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।